मैं भी जब हिंदू था, इस विषय से आरंभ करते हैं। क्या अड़चन थी, क्या कमी थी, दुखी था। तुम भी धार्मिक हो, लेकिन दुखी तो हो। उसी सुख की तलाश में तो तुम धर्म स्थलों में जाते हो। कभी नहीं सोचा कि दुखी क्यों हो, स्वयं नहीं सोचा। कोई बात नहीं, जरा अपने अपने धर्म गुरुओं से ही पूछ लो, तुम उनसे भी नहीं पूछते। लगता है तुम्हें यह भी विश्वास है कि उनके पास भी इस प्रश्न का उत्तर नहीं है। विश्वास ही है, विश्वास ही तो तुम करते हो। मंदिरों मस्जिदों में, गिरजे गुरुद्वारों में केवल विश्वास के दम पर ही तो तुम आज तक खड़े हो कि वहां भगवान है, वहां परमात्मा है, वहां अल्लाह है। केवल विश्वास, अंधा विश्वास, उस विश्वास के अलावा तुम्हारे जीवन में कुछ भी नहीं है। आंखों देखी हुई कोई बात नहीं है। और तुम कहते हो विश्वास, और मैं कहता हूं आंखों की देखी। तुम्हें विश्वास है उन धर्म गुरुओं पे कि उनके पास भी इस प्रश्न का उत्तर नहीं है कि तुम दुखी क्यों हो, क्योंकि तुम यही तो देख रहे हो कि तुम्हारे धर्म गुरु भी दुखी हैं, बिल्कुल दुखी हैं। मंदिर वाले धर्म गुरु को सारी मस्जिदें गिरानी है, मस्जिद वाले धर्म गुरु को सारे मंदिर गिराने हैं, दुनिया का पैसा लेके अपनी झोली में भरना है। अगर वो भी दुखी ना होते तो स्वर्ग में जाकर सुखी होने की कल्पनाएं गढ़ते क्या? बैकुंठ में सुखी होंगे, जन्नत में सुखी होंगे, स्वर्ग में सुखी होंगे। अरे जो सुखी है वो सुखी होगा, ऐसी कल्पना ही क्यों गढ़ता, ऐसी मूर्ता ही क्यों पालता? जीवन मृत्यु के खेल से निकलने की महत्वाकांक्षाएं क्यों पालते? क्यों रोज रोज सुबह शाम मंदिरों मस्जिदों में जाकर आरती प्रार्थनाएं गाते, नमाजें करते कि वो सुखी होना चाहते हैं और परमात्मा अल्लाह उन्हें सुखी करे?
इन सभी कृत्यों से यह ज्ञात होता है कि तुम्हारे धर्म गुरु भी सुखी नहीं है। जो जो व्यक्ति सुखी होने के उपाय करे वो अभी कैसे सुखी हो सकता है? उसका तात्पर्य ही यह है कि वो अभी दुख में है। जो जो व्यक्ति स्वर्ग में जाने के उपाय करे, बैकुंठ में जाने के उपाय करे, जन्नत में जाने के उपाय करे, उसका तात्पर्य ही यही है कि वो अभी नरक में है। क्योंकि सारे के सारे उपाय तो तुम मृत्यु के बाद के लिए किए जा रहे हो। मृत्यु से पहले तुम्हें होश ही नहीं कि मृत्यु से पहले भी इतना सुंदर जीवन है, उस परमात्मा का ही दिया हुआ। तुम परमात्मा को ही भूल गए। तुम्हें मंदिर मस्जिद ही याद रह गए, तुम्हें नमाजें ही याद रह गई, तुम अल्लाह को भूल गए। और एक और चीज, तुम दुखी इसलिए नहीं हो कि तुमने कभी किसी जीवन में पाप किए थे और परमात्मा तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल दे रहा है। वो तो तुम्हारे पंडित पुरोहितों ने तुम्हें मूढ़ बनाने के लिए, तुम्हें बहलाने फुसलाने के लिए और तुम्हारा धन हरण करने का जाल बना रखा है। अगर तुम पिछले जन्मों में पापी ही होते और तुम्हें दुखी ही रहना होता और ये नियति ही होती, तो पंडित पुरोहित को, मुल्ला मौलवी को दान दक्षिणा देकर, मंदिरों में लाखों रुपए के फूल बंगले बनवाकर, किसी मूढ़ महात्मा के आके माथा टेक कर तुम सुखी हो ही कैसे सकते थे? अगर ऐसे हो सकते तो परमात्मा छोटा हो गया और वो ढोंगी चोलाधारी महात्मा बड़ा हो गया। नहीं, तुम्हारे दुखों का कारण पूर्व जन्म के पाप बिल्कुल नहीं है, बल्कि तुम्हारे दुखों का कारण तुम स्वयं हो, तुम्हारा आज का आचरण है, तुम्हारी आज की सोच है। तुम कुछ और होना चाहते हो, यही तुम्हारे दुखों का कारण है। और अगर तुम ही कुछ और होना चाहते होते तो भी अड़चन नहीं थी, बल्कि तुम जो होने की कोशिश कर रहे हो वो भी तुम किसी के कहने से कोशिश कर रहे हो, किसी को देखकर कोशिश कर रहे हो। कोई धर्म ग्रंथों को पढ़कर कुछ और होना चाहता है, कोई किसी महात्मा को देखकर कुछ और होना चाहता है।
कोई नेता होना चाहता है, कोई दूसरे को देखकर डॉक्टर इंजीनियर होना चाहता है, कोई माँ बाप की मानकर सीए वकील होना चाहता है, कोई मूढ़ शमशान में बैठकर सिद्ध होना चाहता है, किसी को ताकत पाने का जुनून से चढ़ गया है। मैं स्वयं देखता था, दिनेशानंद भूत सिद्ध करना चाहता था अपने मूढ़ गुरु निखिलेशानंद के पद चिन्हों पर चलकर, और इसीलिए पूरा जीवन दुखी रहता था। जीवन बीत गया, मरने का समय आ गया, लेकिन दुखी का दुखी आज तक सुखी नहीं हो पाया। तुम जो कुछ और होना चाहते हो यही तो दुख है। कभी तुमने देखा तुम्हारे मनुष्य के अलावा कोई और भी है जो कुछ और होना चाहता है? कौआ कभी यह कोशिश नहीं करता कि कोयल की तरह कूके, इसीलिए सुखी है। कुत्ता कभी यह कोशिश नहीं करता कि शेर की तरह दहाड़े, इसीलिए सुखी है। चाँद, तारे, वृक्ष, पत्ते, फूल, नदियाँ, सागर, सभी उस विराट के विराट उत्सव में आनंदित हैं। लेकिन एक मनुष्य दुखी है क्योंकि वो किसी की बातों में आ गया है। किसी की भी, माँ-बाप की, अड़ोसी पड़ोसी की, धर्म गुरुओं की, धर्म ग्रंथों की, स्वयं का बोध ही उसने छोड़ दिया है। सोचो, सौ बच्चों पर एक प्रयोग किया जाए, उन्हें ना तो धर्म सिखाया जाए, ना महत्वाकांक्षी बनाया जाए कि उन्हें बड़े होकर क्या बनना है। कोई धनपति बनने की दौड़ में भी शामिल ना किया जाए, उन्हें केवल शिक्षित किया जाए, पढ़ाया लिखाया जाए, खेल कूद कराया जाए। अब वो 25 वर्ष के जब हो जाएँ, उनके मस्तिष्क का परीक्षण किया जाए, मनोवैज्ञानिक आए, जाँच करे, उनके विचार ले, प्रश्न उत्तर पूछे कि तुम क्या सोचते हो कि तुम उन्हें दुखी पाओगे या सुखी? उत्तर तुम्हारे मन में स्वयं ही आ गया होगा। यह तो विराट अस्तित्व से हटकर जो तुम अपनी ढपली स्वयं बजाने की कोशिश कर रहे हो, यही तुम्हें दुखी कर रही है। लेकिन मनुष्य के अलावा कभी भी किसी पशु पक्षी ने, वृक्ष ने, नदियों ने, पहाड़ों ने किसी को देखा है तुमने कि अस्तित्व से हटकर अपनी ढपली बजाने की कोशिश करते?
सोचो, एक लहर सागर से अलग होकर अपने को अलग लहर बनाने की सोचे तो क्या होगा? स्वयं कि मैं एक अपनी लहर हूं, मेरा सागर से कोई तालमेल नहीं है, तो सोचो क्या होगा। उत्तर फिर तुम्हारे दिमाग में आ गया है। वो अलग थलग होकर खंड खंड हो जाएगी और जमी पर आकर कुछ ही क्षणों में समाप्त हो जाएगी। और तुम्हारे साथ भी तो यही हुआ है, तुम खंडों में बट गए हो और इन्हीं खंडों में बटने टूटने के कारण ही तुम दुखी हो गए हो। आनंद आनंद गायब हो गया है तुम्हारे भीतर से। हाँ, कभी कभार तुम कथाओं में जाकर बहक जाते हो और गा लेते हो, नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। वो आनंद नंद के ही घर भया था, तुम्हारे भीतर कहां भा? तुम्हें उससे क्या लेना देना? नंद सुखी हुए, तुम कहां सुखी हुए? तुमने संसार को देखा कभी? ये गुलाब के फूल, ये पीपल का वृक्ष, ये ताड़ के वृक्ष, ये पत्तियों का संगीत, ये सिंह का ब्रह्मनाद, ये सागर का चिंगाड़ना, कहीं भी तुम्हें उदासी, मातम, तनाव दिखता है। लेकिन पता नहीं मनुष्य के साथ क्या दुर्घटना हो गई कि अकेला मनुष्य ही दुखी हो गया। इसका केवल एक ही कारण मालूम होता है कि मनुष्य धार्मिक होने का प्रयत्न कर रहा है। धार्मिक होना नहीं होता। तुम हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन, बौद्ध होने का प्रयत्न करते रहते हो, इसीलिए ही तुम दुखी रहते हो। अगर तुम हो, यह होने का प्रयत्न ना करो तो तुम धार्मिक ही हो, बने बनाए जन्म से ही धार्मिक हो। परमात्मा को साथ लेकर आए, परमात्मा के कारण ही तुम जीवित हो। तो जो परमात्मा को साथ लेकर आया, परमात्मा के कारण जीवित है, वो धार्मिक नहीं तो और क्या है? धार्मिक होने का केवल इतना ही मतलब होता है कि जागा हुआ इंसान, परमात्मा की सत्ता को मानने वाला इंसान, उसके गीत में मस्त होने वाला इंसान, उसके साथ बहने वाला इंसान, उसके साथ गुनगुनाने वाला इंसान। तुम देखो जरा, जितनों को भी तुम बुद्ध मानते हो, वो चाहे सिद्धार्थ हो, महावीर हो, मोहम्मद हो, जीसस हो, नानक हो, कबीर हो, उन्होंने तुम्हारी तरह कुछ भी होने का, कुछ भी बनने का, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई बनने का कभी भी तो प्रयत्न नहीं किया। उन्होंने परमात्मा के विराट के अस्तित्व के बहने के साथ स्वयं को बहा दिया। हाँ, तुम्हें उल्टा दिखता है। तुम सोचते हो कि उन्होंने तुम्हारे संसार के कानून कायदे को नहीं माना। तुम सोचते हो वो विद्रोही हुए। बुद्ध ने माँ बाप की नहीं मानी, महावीर ने माँ बाप की नहीं मानी, मोहम्मद ने अपने परिवार की नहीं मानी, जीसस ने यहूदी परंपरा को ठुकरा दिया। इसी कारण तुम सोचते हो सभी विद्रोही थे। नहीं, वो तो केवल इतना ही कहते थे कि विराट का सागर बह रहा है, उसी में तुम भी बहो। तुम अपनी अपनी नहरें अलग क्यों बनाए जा रहे हो? उन्होंने विराट को अंगीकार कर लिया और तुम्हारी नहर को नकार दिया, इसीलिए तुम उन्हें विद्रोही मानने लग गए। और तुम देखो कि तुम्हारे अलावा कोई और भी ऐसा है क्या जिसे परमात्मा को पाना है, जिसे मोक्ष को, मुक्ति को, स्वर्ग को, सिद्धाश्रम को पाना है? नहीं। अब तुम्हारे मूढ़ महात्मा जो धर्मों की बागडोर संभाले हुए हैं, वो कहेंगे कि उनमें विवेक नहीं है, उन्हें ज्ञान नहीं है परमात्मा का। हाँ, उन्हें परमात्मा का ज्ञान नहीं है, यह बात सत्य है, लेकिन उनमें अहंकार भी नहीं है कि वो कुछ हैं, उन्हें कुछ बनना है। वो तो विराट के साथ बह रहे हैं और सुखी हैं और आनंदित हैं। तुम स्वयं को परमात्मा से अलग मानोगे तभी तो तुम्हें उसे पाने का प्रयत्न करना है। सोचो, मछली जल में है, अब उसे कहीं जल को पाना है? नहीं। अगर मछली को उठाकर कहीं बाहर मिट्टी पर रख दो तो ही तो उसे जल को पाना है। अब जल में रहकर कहां जल को पाना है? और यही तो हुआ है तुम्हारे साथ। तुम सभी परमात्मा को पाने का उपाय किए जा रहे हो, यानी तुमने पहले ही मान लिया कि परमात्मा से तुम दूर ही हो गए हो। जरा सोचो, कभी बोधपूर्वक तुमने कुछ किया? तुमने स्वयं मान लिया कि तुम बिना परमात्मा के स्थिर रह सकते हो, बिना परमात्मा के जी सकते हो। कभी भी अपनी मूर्ता पर नहीं झेपे कि मनुष्य बिना परमात्मा के जी सकता है।
तुम ही तो मानते हो कि कण कण में परमात्मा, और जो कण कण में है, क्या तुम भी उसी कण कण में शामिल नहीं हो? वो तुम्हारे पास नहीं है। बार बार इसी सूक्त को सुनते हो और बार बार चूक जाते हो। तुम बार बार इसी सूक्त को सुनते जाओ, तुम्हें तुम्हारी स्वयं की मूढ़ता का बोध हो जाएगा। और तुम्हें पहले भी यह समझाया गया है, बार बार तुम्हारे शास्त्र यही समझाते हैं कि तुम तटस्थ प्राणी हो, यानी तुम उससे अलग हो, तुम्हारे भीतर अलग होने का अहंकार जन्माया गया, फिर उपायों में लगा दिया गया कि तुम उपाय करो और परमात्मा से मिलो। यह मूर्ताएं तुम्हें किसने सिखाई? तुम्हारे ही द्वारा चुने गए ना समझो ने। उन्हें स्वयं ही कुछ भी नहीं पता। वो बने बनाए अंधों में काने राजा हैं और तुम्हारा सारा जीवन नरक बना दिया। अगर तुम्हें धार्मिक ही होना है तो वो तुम कोए से भी सीख सकते हो। वो आसानी से सुखी और आनंदित होना तुम्हें सिखा सकता है। लेकिन तुम तो ढूंढते हो लाल कपड़े वाला महात्मा, वो बेचारा स्वयं ही दुखी है। उसका सुख तो मरने के बाद स्वर्ग में, बैकुंठ में स्थित है। वो बेचारा तुम्हें कहां से सुखी करेगा? पूरा अस्तित्व एक दिशा में चल रहा है और मनुष्य मूढ़ अकेला एक दिशा में चलने का प्रयत्न कर रहा है। मनुष्य सोचता है कि इस प्रकार वो सुखी हो जाएगा। अगर सुखी हो सकता तो आज तक हो ना गया होता, लेकिन फिर भी आंख नहीं खोलता। मुझसे कई महात्मा अक्सर आकर पूछते हैं कि मैं ये बातें कहां से लाता हूं, कहां से ये सिद्धांत लाता हूं, किन पुस्तकों से बोलता हूं, किन शास्त्रों को पढ़ता हूं। मैं कहता हूं नहीं, कहीं से नहीं बोलता, मैं किसी शास्त्र को नहीं पढ़ता, मैं तो तुम्हें शास्त्र पढ़ने का विरोध ही कर रहा हूं। मैंने तो जो जो अपने जीवन से सीखा है, जिन जिन पथों पर मैं चला हूं, उसी का अनुभव कहता हूं। पहले मैं भी हिन्दू था, चौंको मत, यही बात बोल रहा हूं, मैं भी हिन्दू था, लेकिन आज मैं ना हिन्दू, ना मुस्लिम, ना सिख, ना ईसाई, ना बौद्ध, ना जैन, आज मैं कुछ भी नहीं हूं। मैं भी जब हिन्दू था लेकिन सुखी नहीं हो पाया था, उस परमात्मा को नहीं देख पाया था।
अब यह मत सोचना कि मुस्लिम सिख ईसाई हो गया तो देख लिया, नहीं, मैं कुछ भी नहीं हुआ। अब वो तो एक ही प्रकार की मूर्ताएं हैं। जितने हिंदू दुखी हैं उतने मुस्लिम भी तो दुखी हैं, उतने सिख भी दुखी, ईसाई भी दुखी, बौद्ध भी दुखी, जैन भी दुखी। कोई मोक्ष जाकर, कोई निर्वाण जाकर, कोई बुद्ध को देखकर, तो कोई महावीर को या नानक को देखकर सुखी होने के भ्रम में जी रहा है। लेकिन जब से मैं इन धर्मों से ऊपर उठा और उस विराट के साथ मिल गया या स्वयं मिट गया, तो देखा यहां कुछ भी तो नहीं करना है, यहां कहीं भी तो नहीं जाना है। यहां उस विराट के विशाल अस्तित्व में एक अखंड उत्सव चल रहा है, बस उसी में सम्मिलित होना है और आनंद लेना है। आनंद लेना है यह कहना भी गलत होगा, उसके उत्सव में शामिल होना है यह कहना भी गलत होगा। कुछ होना है, कुछ लेना है, चाहे अभी लेना है यह कहना भी गलत है। उसमें मिल जाना है, उसमें मिट जाना है, फिर वहां विराट ही हो जाना है, फिर वहां आनंद ही हो जाना है, फिर वहां उत्सव ही हो जाना है। यही कहना ठीक होगा। अब कोई दौड़ नहीं है, क्योंकि दौड़ने वाला भी नहीं है। अब वहां कोई सुख भी नहीं है, क्योंकि सुख लेने वाला भी तो कोई दुखी होना चाहिए। वहां दुख भी, दुखी व्यक्ति भी नहीं है। अब वहां कोई धर्म भी नहीं है, क्योंकि धर्म को पाने वाला अधार्मिक भी तो होना चाहिए। धर्म कोई अलग वस्तु नहीं है। तुम उसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन मानते हो, तभी तो तुम दुखी हो। धर्म तो उस अस्तित्व के साथ बहने की चाल का नाम है, उस गति का नाम है। जिस चाल में, जिस गति में यह विराट गतिमान है, उसका नाम धर्म है। और जब भी तुम उस गति में उसी के साथ गतिमान हो जाते हो तो तुम धार्मिक हो जाते हो। बस और कुछ भी तो नहीं है। लेकिन तुम करते क्या हो? तुम उस विराट के आगे अपनी ढपली बजाने की कोशिश करते हो।
ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, 360, 365 से भी ज्यादा धर्म है दुनिया में। ये तुम्हारी तो ढपलियाँ हैं और तभी तो तुम दुखी हो। तभी तो संसार में आज तक क्या कोई भी व्यक्ति हिंदू बनकर, मुसलमान बनकर, सिख ईसाई बनकर सुखी हो पाया है? नहीं। दूसरे की छोड़ो, क्या तुम हिंदू मुसलमान बनकर सुखी हो पाए हो? देखो क्या तुम्हारे धर्म गुरु, महात्मा, मौलवी, पंडित, पुरोहित सुखी हो पाए? अगर सुखी हो ही गए होते तो मंदिरों मस्जिदों में लड़ाई, दंगे, फसाद क्या ये रहते? तुम जितना मर्जी कह लो कि तुम धार्मिक हो, तुम चाहे जितने धार्मिक चिन्ह लगा लो, तिलक लगाओ, टोपी पहनो, प्रार्थनाएँ करो, नमाजें पढ़ो, लेकिन तुम सुखी नहीं हो, तुम आनंदित नहीं हो। यह बात पूर्णता सत्य ही है। और मैं, मैं तुम्हें कोई नया धर्म नहीं सिखा रहा हूँ। धर्म तो तुम सीखे सिखाए हो। किसी ने हिंदू सीखा है, किसी ने मुसलमान, किसी ने सिख, किसी ने ईसाई। तुम सभी ने तो धर्म सीखा हुआ है, लेकिन सुखी नहीं हो पाए। तभी तो सुखी होने बार बार उम्र भर मंदिर, मस्जिद, गिरजे, गुरुद्वारे भागते रहते हो। मुझे कोई इच्छा भी नहीं है कि मैं तुम्हें धर्म सिखाऊं। मैं कोई धर्म गुरु भी नहीं हूँ, ना गुरु, ना सदगुरु, ना साधु, ना संन्यासी, मैं कुछ भी नहीं हूँ। और धर्म गुरु तो बिल्कुल भी नहीं हूँ। और धर्म गुरु बनकर करना भी क्या है? तुम्हारे सारे धर्म गुरु पहुँच कहाँ रहे हैं तुम्हें भी पता है। पूरा पूरा जीवन चोला उड़े रहते हैं और बुढ़ापे में जाकर जेलों में पहुँच जाते हैं। तुम्हें कहने की आवश्यकता नहीं है कि धर्म गुरु का लक्ष्य क्या है, धर्म गुरु पहुँचता कहाँ है, तुम सभी तो जानते हो। इसलिए कोई धर्म गुरु नहीं बनना है मुझे। सदगुरु, गुरु, श्री श्री, महामंडलेश्वर कुछ भी नहीं बनना है, ना मैं कुछ हूँ। मैं तो तुम्हें केवल जीवन सिखाना चाहता हूँ कि जीवन को जी लो बस। और तुमने जो ये सुन रखा है ना कि मृत्यु के समय कंठ में एक हजार बिच्छुओं के काटने का दर्द होता है, तुम्हारे ही धर्मशास्त्रों में लिखा है। एक कृष्ण भक्ति वाली संस्था है, वो इसी बात को अक्सर बताते रहते हैं। नए नए बच्चे, बीस बीस तीस तीस साल के बच्चे बताते रहते हैं। झूठ है, बिल्कुल झूठ है। कोई बिच्छू के काटने का डंक, डंक नहीं होता। मैंने स्वयं साधना के तल पर, ध्यान के तल पर उस मृत्यु का अनुभव किया है।
बल्कि दुख यह होता है उस समय कि जीवन हाथ से निकलता, फिसलता दिखाई देता है। तो यह दर्द होता है कि हाय, इतना सुंदर जीवन था, मैं क्या था यहां, मैं परमात्मा था, मैं विराट था, मैं उसी अस्तित्व को धारण किए हुए था और मैं खाम खा दो दो टीकड़ों के पीछे भागता रहा। बैंक बैलेंस सौ करोड़ हो गया, लेकिन मैं तो जी ही नहीं पाया। अपने लिए उस सौ करोड़ में से दस करोड़ भी खर्च नहीं कर पाया और बैंक बैलेंस भरता भरता ही मर रहा हूं। इससे तो अच्छा होता कि मैं दस बीस करोड़ खा ही लेता, कमाता तो साथ साथ स्वयं पर खर्च भी करता, आनंद से रहता, यहीं सुखी होने की कला सीख लेता। बस यही कष्ट होता है मृत्यु के समय, और कुछ भी बिच्छू डंक नहीं मारते। भूल जाओ, मूर्खों के वचन है, मूढ़ों ने कहा था तुम्हें बिच्छू डंक मारते हैं। तुम जो मर रहा है, किसी भी आसपास जानने वाले मरने वाले से पूछो तेरे को क्या कष्ट हो रहा है, तुम्हारे सामने वो खुल के बता देगा। लेकिन तुम प्रैक्टिकल नहीं करते, तुम जीवित के पीछे नहीं पड़ते, तुम उस मरने वाले को नहीं देख पाते, उससे नहीं पूछ पाते, और मूढ़ महात्माओं, लाल कपड़े वाले महात्माओं से पूछते हो, किताबों के ऊपर विश्वास करते हो, अपने ऊपर नहीं करते। जिसको तुम धर्म कहते हो वो कुछ भी तो ना सुखी कर पाया तुम्हें। मेरा तात्पर्य है, मेरी इच्छा तुम्हें सुखी करने में है, तुम्हारे धर्मों का घेरा बढ़ाने में बिल्कुल नहीं है। वो घेरे तो पहले से ही बड़े-बड़े हैं। मेरी इच्छा केवल इतनी है कि मैं तुम्हें सुखी कर दूं। मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाहता हूं। तुम्हारे महात्मा हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई के लिए मंदिर, मस्जिद, गिरजे, गुरुद्वारे के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाहता हूं। तुम बने बनाए धार्मिक हो, तुम पैदा होते ही धार्मिक हो। धार्मिक का मतलब क्या है? परमात्मा को धारण किया हुआ, खुदा को धारण किया हुआ। सोचो, तुम पैदा हुए, तुम बिना परमात्मा के आ गए यहां, बिना परमात्मा के जीवित हो, बिना खुदा के तुम जिंदा खड़े हो। नहीं, ऐसी मूर्ता जब सोचोगे तो पता चलेगा तुम करे क्या जा रहे हो। तुम बने बनाए धार्मिक हो, तुम पैदा होते ही उस परमात्मा को साथ में लेकर ही आए थे। लेकिन जो तुम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई होकर धार्मिक होने का प्रयत्न कर रहे हो, यही तुम्हें दुख दे रहा है। ये तो ऐसे ही हुआ जैसे कि सागर की एक लहर प्रयत्न करे सागर होने की कि मुझे सागर होना है। ये तो ऐसे ही हुआ कि जैसे तुम्हारे ही हाथ की उंगली तुम्हारी होने का प्रयत्न करे, तुम्हारा ही एक हाथ तुम्हारा होने का प्रयत्न करे। इससे क्या होगा? इससे लहर परेशान ही होगी। लहर सागर ही है, सागर से अलग कहाँ है? तुम्हारे हाथ की उंगली तुम्हारी ही है, तुम्हारा हाथ तुम्हारा ही है, उसे तुम्हारा होना थोड़े ही है। यह लहर की सागर होने की चाह ही लहर को उपद्रव में डालती है। सागर होने की चाह उपद्रव में डालती है। नहीं, यह बात भी गलत है। वास्तव में केवल चाह ही उपद्रव में डालती है। तुम्हारी चाह ही उपद्रव का कारण है, चाह ही दुख का कारण है। मैं चाह की बात कर रहा हूं, डिजायर की बात कर रहा हूं, कुछ और होने की बात कर रहा हूं, तुम्हारी चाय की बात नहीं कर रहा हूं। तुम चाय जितनी मर्जी पियो, तुम कॉफी जितनी मर्जी पियो। ऐसी भी संस्थाएं हैं जो अपने संस्था की नींव ही, पिलर ही चाय कॉफी छोड़ने पर बनाए रखे हैं, लेकिन सुखी किसी को नहीं कर पाए। तुम्हें चाय पीने में आनंद होता है, चाय पियो, कॉफी पियो, जो मर्जी पियो। मैं तुम्हारी चाह की बात कर रहा हूं। तुम्हें दुखों से मुक्त होना है तो चाह छोड़नी पड़ेगी, चाहे वो चाह धार्मिक होने की हो, हिंदू होने की हो, मुसलमान होने की हो, सिख ईसाई होने की हो, स्वर्ग पाने की चाह हो या मोक्ष पाने की, तुम्हारे दुखों का कारण चाह है। यह चाह कर क्या रही है? यह तुम्हें कहीं और सुखी होने की महत्वाकांक्षा में जिला रही है। यानी तुम्हें यहां सुखी ना होकर कहीं और ले जाने की महत्वाकांक्षा का बीज तुम्हारे भीतर आरोपित किया जा रहा है। कहीं और कैसे सुखी होगे तुम? कहीं और कुछ भी हो सकता है। सोचो, सेब का वृक्ष कश्मीर में उगता है क्योंकि सेब के पेड़ को ठंडी जलवायु चाहिए। अब एक सेब के पेड़ को वहां से बड़ी सावधानी से हटाओ, उसकी जड़ों को मिट्टी के साथ संभालकर मुंबई या दिल्ली में, मुंबई में समुद्र के किनारे लगा दो। उसका ध्यान रखो, बाड़ लगाओ, एक आदमी रख दो उसके लिए, खाद पानी पूरा पूरा दो, सूर्य का प्रकाश भी दो। तो तुम क्या सोचते हो वो वृक्ष जिंदा रहेगा, फल देगा, हरा भरा रहेगा?
नहीं, वो जहां के लिए बना था, जहां जन्मा था, उसी जलवायु में ही पनपेगा। उसे कहीं और ले जाकर तुम बचा नहीं पाओगे। उसी प्रकार तुम यहां जन्मे हो, यहां के लिए बने हो, यहीं तुम्हें सुखी होना था। यहीं सुखी होने के सिद्धांत में ही तुम्हारे भविष्य के स्वप्नों के महल गिरते दिखाई देते हैं, क्योंकि तुम्हारे सारे सपनों के महल तो बैकुंठ में, स्वर्ग में, गोलोक में, जन्नत में सुखी होने के बने हैं। मैं तुम्हारे सभी स्वर्ग, बैकुंठ, गोलोक, जन्नत, सभी कल्पनाओं को यहाँ टूटता बिखेरता दिखाई दिखाता हूं, लेकिन यहीं सुखी होने की कीमत है ये कि तुम उन सभी कल्पनाओं को गिराओ। अगर सुखी रहना है तो कीमत देनी पड़ेगी। अगर तुम्हें यहीं सुखी होना है तो यह कीमत चुकानी पड़ेगी। अगर तुम्हें बुद्धत्व को प्राप्त करना है, अगर तुम्हें धार्मिक होना है, तो उस बुद्धत्व की, उस धार्मिकता की कीमत है कि तुम्हें तुम्हारी सारी कल्पनाओं के साथ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन सभी भ्रम छोड़ने ही पड़ेंगे। तुम्हें जागना है तो रात को देखे गए हसीन स्वप्न जिसमें तुम राजा बने, रानी से तुम्हारी शादी हुई, बड़ा साम्राज्य था, यह सभी छोड़ने ही पड़ेंगे। तुम जागना भी चाहते हो और स्वप्न भी नहीं छोड़ना चाहते। उसका तो फिर एक ही उपाय है कि तुम स्वप्न में ही जागने का भी स्वप्न देख लो, स्वप्न में ही स्वप्न देख लो कि तुम जागे हुए हो, और यही तो तुम कर रहे हो, यही तो तुम मान रहे हो, और इसी भ्रम के कारण ही तो तुम दुखी हो। मनुष्य को सैकड़ों वर्षों से भ्रमित किया गया है और उसी का दुष्परिणाम यह है कि आज मनुष्य यह मान ही नहीं पा रहा है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन धर्म नहीं है। धर्म के नाम पर भ्रम है, ये परंपराएं हैं, ये नीतियां हैं जो एक-एक समुदाय ने, एक-एक समाज ने अपने लिए बना ली है। जन्म से अब तक तुम्हें तुम्हारे बाप दादाओं ने यही समझाया है, उन्होंने भी सैकड़ों पीढ़ियों से यही समझाया है और उनको भी यही समझाया गया है कि हिंदू होना धर्म है, मुस्लिम होना धर्म है, सिख ईसाई होना धर्म है।
और आज आज ये विचार मनुष्य की नसों में खून बनकर दौड़ रहा है। मनुष्य की मांस मज्जा बन गया है यह विचार। पता नहीं मनुष्य के भीतर से यह विचार कब निकलेगा और निकलेगा भी कि नहीं, कुछ पता नहीं। मैं धर्म का विरोधी नहीं हूं, लेकिन जिनको तुम धर्म मान रहे हो उस विचार का विरोधी हूं। परमात्मा ने संसार बनाया और उसी संसार में वो परमात्मा समा गया। खुदा ने खुदाई बनाई और उसी खुदाई के जर्रे जर्रे में खुदा समा गया। यह विचार धर्म है, उसकी रजा में मेरी रजा है, यह विचार धर्म है। उस खुदा की रची हुई पूरी कायनात उसी की इच्छा से गतिमान है और मुझे भी उसी की गति में गतिमान रहना है। यह विचार धर्म है। लेकिन हम तो निकल गए उसकी गति से बाहर। हिंदू होने को, मुस्लिम होने को, सिख होने को, ईसाई होने को हमने घोषणा कर दी, तेरी गति को हम नहीं मानते। हमने गीता, कुरान, बाइबल ग्रंथ पढ़ लिए, हम उसी के अनुसार चलेंगे, इसलिए तेरी गति को हम नहीं मानते। यह ना मानना ही तो अधर्म है। और ध्यान से देखना, तुम्हारे मनुष्य के अलावा पूरे ब्रह्मांड में कोई भी ऐसा जीव जंतु नहीं है, वृक्ष नहीं, पत्ते नहीं, फूल नहीं, जो स्वयं को उस अस्तित्व से भिन्न मानता हो। लेकिन मनुष्य तो मानता है, और वो मानता है और साथ साथ में जो नहीं मानता उसे भी बलपूर्वक मनवाने की कोशिश करता है। यह इसी बात से सिद्ध होता है कि हमें पाठ, पूजा, प्रार्थनाएं कर उस परमात्मा को पाना है। हमें नमाजें पढ़ उस अल्लाह को पाना है। यानी हम मान चुके हैं कि हम उससे भिन्न हैं, हम उससे दूर हैं। यही मानना तो अधर्म है। और धर्म अधर्म क्या है? कभी मछली को देखा है? सोचो, अगर मछलियों में भी कोई भ्रम फैला दे कि एक महासागर है, तुम्हें उसी को पाना है, वहां जल है, तुम्हें उसी जल को पाना है, तो मछली जल में रहती हुई भी प्यासी रहेगी, जल में रहकर भी सूखती जाएगी, तड़पती जाएगी। और बेचारी मछली जल को, सागर को जानेगी भी तो कैसे?
क्योंकि जल से भिन्न होने का उसके पास कुछ भी तो उपाय नहीं है। वो जीवन भर जल को नहीं जान सकती। उसी प्रकार तुम परमात्मा में ही पैदा होते हो, परमात्मा में ही मरते हो, तुम परमात्मा को जान ही नहीं पाते। कोई बुद्ध ही जान पाता है उसे, कोई बुद्ध ही समझाता है तो तुम उसे पागल, धर्म विरोधी मान लेते हो, क्योंकि तुमने पहले से ही बहुत कुछ जाना हुआ है, इसीलिए तुम मानते ही नहीं। मैंने पहले भी कहा है, तुम पहले अपने मार्ग पर चल लो, हिंदुत्व के मार्ग पर, इस्लाम के, जैन, बौद्ध, जिसके मर्जी मार्ग पर तुम चले जा रहे हो, पहले उसी मार्ग पर चलो। पूरे थक लो, पूरे हार लो, स्वयं के लिए एक समय निर्धारित कर लो कि पचास वर्ष, सत्तर वर्ष, अस्सी वर्ष कि अगर इतने समय में भी तुम्हें परमात्मा का, खुदा का दीदार ना हो पाया तो छोड़ देना अपने पथ को, केवल एक वर्ष के लिए मेरे पथ पर चल पड़ना। हो सकता है जो घटना तुम्हारे मार्ग पर सत्तर अस्सी वर्ष चलने में ना घटी हो, वो एक वर्ष में मेरे मार्ग पर चलने पर घट जाए और जीवन का परम लक्ष्य उपलब्ध हो जाए। और फिर भी ना हो तो मान लो मेरा पथ गलत ही है, तो भी तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। पहले कौन सा तुम पहाड़ पर चढ़ गए थे जो मेरे कहे नीचे आ रहे हो? जहां तुमने अपने जीवन के पचास, सत्तर, अस्सी वर्ष खराब किए, सोच लेना एक और वर्ष सही। जहां सत्यानाश हुआ अस्सी वर्ष का, जहां सत्यानाश हुआ तुम्हारे जीवन का, वहां सत्यानाश की जगह सवा सत्यानाश सही। लेकिन हिम्मत तो करो, अस्सी वर्ष के हो गए, जीवन चूकने को है, परमात्मा नहीं मिला, अब जीवन में रखा भी क्या है। एक दाव और सही, या मर जाएंगे या तुझको पाकर ही रहेंगे। दाव नहीं लगाओगे तो भी तो अस्सी वर्ष के बाद दो चार वर्ष में मरोगे ही, लेकिन एक दाव मेरे कहे भी खेल लो तो कम से कम मरते वक्त यह तो मलाल नहीं रहेगा कि खाली मर रहे हैं, बिना परमात्मा को जाने मर रहे हैं। अगर परमात्मा मिल ही गया तो मरने में भी आनंद आ जाएगा। परमात्मा पाने के बाद जो भी जीवन बचा, दो वर्ष, चार वर्ष, दस वर्ष, उसमें भी आनंद होगा और मरने में भी आनंद होगा।
एक वर्ष, केवल एक वर्ष तुम मेरे कहे चल पड़ो। अभी तक तुम जहां जहां खोज चुके उसमें वो नहीं मिला तो भूल जाओ उन जगह को, क्योंकि जब वो वहां पहले नहीं मिला तो अब कैसे मिलेगा। चलो अब नई जगह, नए तरीके से, नए पथ पर उसको खोजते हैं। तुम शास्त्रों में उसे खोजते हो, तुम मंदिर, मस्जिद, गिरजे, गुरुद्वारे में उसे खोजते हो, तुम काबा काशी में उसे खोजते हो। कभी भी दो क्षण बैठकर सोचते ही नहीं कि इन्हीं इन्हीं जगह पूरा विश्व उसे खोज रहा है और पूरा विश्व खाली हाथ है। तुम्हारे सामने सभी खोज रहे हैं, तुम भी खोजे जा रहे हो। तुम्हारे घर में तुम्हारे सामने माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी खोज खोज कर हार रहे हैं। तुम्हारे सारे ही धर्म गुरु खोज रहे हैं, तुम्हारे तीर्थों के पंडित पुरोहित खोज रहे हैं और हार रहे हैं। जब वो पुस्तकों से या मंदिर मस्जिद से किसी को नहीं मिला तो तुम्हें कहां से मिल जाएगा? इतिहास से कुछ तो सबक लो। देखो जिनको भी वो मिला कहां से मिला। बुद्ध, महावीर, मोहम्मद, जीसस, कृष्ण, नानक, कबीर, इन्होंने कैसे उसे पाया? जरा निगाह उठाकर देखो, तभी तुम उसे पा सकोगे। तुम शास्त्र रटते हो और मैं कहता हूं शास्त्रों से कुछ ना होगा। और यह मत समझना कि जो शास्त्र तुम पढ़ते हो उससे कुछ ना होगा। नहीं, किसी भी शास्त्र से कुछ ना होगा। अगर तुम आंख उठाकर किसी बुद्ध को देख लो, बस उसी क्षण कुछ हो सकता है। अगर आंख खुली होगी तो वहीं हो जाएगा, वरना उस बुद्ध के भी वचन दोहराए जाओ, उस बुद्ध के वचनों को भी शास्त्र बनाकर पूज लो, उस बुद्ध की प्रतिमा लगाकर आरती पूजा कर लो, कुछ भी तो ना होगा। शास्त्रों में परमात्मा नहीं है, परमात्मा को देखने वाली आंखें ही कुछ और हैं। और तुम तो सोए पड़े हो, तुम बिल्कुल वैसे ही कृत्य कर रहे हो जैसे एक बहरा कवि सम्मेलन में चले जाए, उसे कुछ भी समझ ना आएगा।
जैसे एक बहरा किसी जंगल में चला जाए, वहां अनेक कोयल गीत गा रही हैं, लेकिन उस बहरे को तो कोयल और कौए में कुछ भी भेद ना पता चलेगा। वहां कोयल जो ध्वनि कर रही है वो संगीत तो उस बहरे से बहुत दूर होगा। वहां उसी जंगल में कोयल की आवाज सुनकर पूरा जंगल नाच उठेगा, वृक्ष झूम उठेंगे, तितलियां नाचेंगी, भोरे गाएंगे, मोर नाचेंगे, पूरी प्रकृति गाएगी। लेकिन बहरा वो तो वैसे का वैसा ही रहेगा, उसके लिए तो कुछ भी नहीं हुआ। ठीक उसी प्रकार बुद्धों को, मस्तों को, दीवानों को वो परमात्मा कण कण में गीत गाता दिखता है, नाचता कूदता दिखता है, लेकिन तुम्हें नहीं दिखाई पड़ता। कहीं ऐसा तो नहीं तुम ही गलत दिशा में खोज रहे हो। कभी दो क्षण बैठकर देखो, सोचो, शायद वो नया रास्ता तुम्हारे हाथ लग जाए। तुम्हें भी अगर अभी भी मेरी बात समझ नहीं आती है तो कोई बात नहीं, लगे रहो अपने ही स्वप्नों में, भरमाए रहो अपने ही स्वप्नों में, लड़ते रहो हिंदुत्व के नाम पर, इस्लाम के नाम पर, सिख के नाम पर, बौद्ध, जैन, इन्हीं के नाम पर लड़ते रहो। पूरा जीवन है, जब तक श्वास चल रही है करो धर्मों की रक्षा, करो दूसरे के धर्मों का नाश। कभी तो आंख खुलेगी, नहीं भी खुली तो भ्रम में जीना अच्छा है कि हम धर्म की रक्षा में मरे, हमें स्वर्ग मिलेगा, हमें जन्नत मिलेगी, जन्नत में हूरें मिलेंगी। लगे रहो, रटो, बहो, अपने ही स्वप्नों में बहो, अपनी ही मर्जी से मस्त रहो, कोई दिक्कत नहीं। इतनी पीढ़ियां बह गई, सैकड़ों हजारों लोग बह गए, लाखों करोड़ों धर्म के लिए मर गए, सारे ही स्वर्ग में हैं। तुम भी उसी स्वर्ग में चले जाना, वहीं मस्ती कर लेना। इस परमात्मा के दिए हुए जीवन का आनंद शायद तुम ना ले पाओ। वही कृत्य करो जो आज तक जन्म जन्म से करते आ रहे हो और इसी जन्म से भी कर रहे हो। कोई धन कमा रहा है, कोई स्त्री पुरुष का भोग कर रहा है, कोई शराब, चरस, जुआ खेल के मुग्ध हो रहा है, कोई जप तप व्रत से मुग्ध है, कोई रीढ़ सीधी कर स्वयं को धन्य धन्य मान रहा है, कोई आरती प्रार्थनाओं में मुग्ध है, कोई नमाजों में मुग्ध है।
कोई चौसठ मठ बनाने को ही जीवन मान रहा है, कोई मस्जिद बनाने को, कोई हवन करने को जीवन का लक्ष्य मान रहा है, तो कोई पद प्रतिष्ठा पाने को। कुछ भी करो, चाहे फिल्मी गानों पर नाचो या मंदिरों मस्जिदों में, कोई ज्यादा भेद नहीं है। तुम सभी किसी दूसरी स्थिति में स्वयं को सुखी होने की कल्पना में जी रहे हो। कोई स्वर्ग में सुखी होने की कल्पना में जी रहा है, कोई फिल्मों में सुखी होने की कल्पनाओं में जी रहा है। रात बिस्तर पर लेटकर स्वप्न में राजा होते हो, आनंदित होते हो। यहां तुम मंदिरों मस्जिदों में स्वप्न देख रहे हो कि मृत्यु के बाद कोई और जीवन मिलेगा, उसमें तुम सुखी हो जाओगे। तुम्हें क्या लगता है, कुछ ज्यादा भेद है इनमें? तुम में से हिंदू आंख बंद करता है तो उसे राम कृष्ण दिखते हैं, मुसलमान आंख बंद करता है तो उसे काबा दिखते हैं, नबी दिखता है, सिख आंख बंद करता है तो उसे नानक दिखते हैं, ईसाई को क्राइस्ट दिखते हैं। एक अठारह वर्ष के लड़के को फिल्मी हीरोइन दिखती है, एक बीस वर्ष की लड़की को फिल्मी हीरो दिखता है, एक धन के लालची को तिजोरी भरी दिखती है, एक काम चोर निठल्ले को दिखता है कि वह स्वर्ग पहुंच गया, कल्प वृक्ष के नीचे बैठ गया और अपनी इच्छा मात्र से मालपुए पूड़ी खीर उड़ा रहा है। यहां उसने यजमानों के यहां उड़ाई, वहां कल्प वृक्ष के नीचे उड़ा रहा है। अंतर क्या है इन सभी में? सभी तो तुम्हारे मन की कल्पनाएं हैं, सभी तो तुम्हारे मन के भ्रम हैं। भरमाए रहो अपने ही स्वप्नों में, लेकिन अगर जरा भी हिम्मत करो तो तब जब तुम्हें लगे कि शायद अब एक वर्ष ही बचा है, तब करना ये हिम्मत, शायद हम एक वर्ष जी पाएंगे। अब साठ सत्तर के हो गए, अब भरोसा नहीं कि कितना जी पाएंगे, लेकिन परमात्मा नहीं मिला, खुदा का दीदार नहीं हुआ। उस समय केवल एक वर्ष मेरे कहे चल लेना, मैं वादा करता हूं तुम्हारा पूरा जीवन एक तरफ होगा और वो एक वर्ष एक तरफ होगा। उस एक वर्ष में मैं तुम्हें उत्सव से जीना सिखा दूंगा। और अगर तुम उस जीवन को सीख गए और उसके बाद भी जीवित रहे तो तुम जीवन को समझने के बाद शहंशाहों की तरह जियोगे।
तुम जीवन को भी जियोगे मदमस्त की तरह और मौत को भी कहोगे कि आती है तो आ, मैं तुझे भी जीवन की बाती पी जाऊंगा। उस समय तुम मौत को भी डकारने का जज्बा रखोगे। उस समय तुम जीत जाओगे और मौत हार जाएगी। उस समय मौत तुम्हारा कुछ भी ना बिगाड़ पाएगी, क्योंकि तुम शाश्वत जीवन को पा चुके होगे। बस यही सिखा रहा हूं मैं। एक बार जीवन को देख लो, एक बार परमात्मा को देख लो, एक बार खुदा को पहचान जाओ, तो मौत कुछ भी ना कर पाएगी तुम्हारा, कुछ भी ना बिगाड़ पाएगी तुम्हारा, कुछ भी ना छीन पाएगी तुमसे। मौत हार जाएगी और जीवन जीत जाएगा। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, जागते रहो।